जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं अध्ययन केंद्र। इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ेंगे the aim publication का रिमाइंडर सामान्य ज्ञान, जिसमें चल रहा था हमारा ज्योग्राफी, और इसमें यह है भारत का ज्योग्राफी मीन्स भारत का भूगोल। आज हम पढ़ेंगे इसमें भारत के पर्वत एवं पर्वतीय दर्रे। दर्रे वो होता है कि नदियों के बीच में जो जगह होता है खाई वाला, जिसको वैली कहते हैं, घाटी, उसी को दर्रे कह सकते हो। पहला प्रश्न है यहाँ पे, भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है? तो भारत के उत्तर में क्या है? हिमालय है। उत्तर से लेकर पूरब तक फैला हुआ है, तो भारत की उत्तरी सीमा पे क्या है आपका? हिमालय है। हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? मीन्स, हालांकि यहाँ पे भूसन्नति का मतलब होता है कि टेक्टोनिक प्लेट सब टकराया है, पर कभी-कभी प्रश्न में अगर ये सीधा लाइन आ जाए किस भूसन्नति से हुआ है, तो टेथिस सागर लिखना। इसी में एक प्रश्न ये आता है कि जहाँ हिमालय पर्वत है उससे पहले वहाँ एक सागर बहता था, तो वो सागर का नाम क्या है? टेथिस सागर है, टेथिस सागर। हिमालय का पाद प्रदेश, हिमालय का पाद प्रदेश किस नाम से जाना जाता है? पाद प्रदेश मतलब नीचे का जो प्रदेश है उसको कहा जाता है शिवालिका। ये भी कह सकते हो कि हिमालय का एक रेंज है शिवालिका, सबसे लोअर रेंज को शिवालिका कहा जाता है। हिमालय पर्वत मुख्य प्रकार है किस प्रकार का? बलित पर्वत का, साथ ही आधुनिक पर्वत है, मॉडर्न माउंटेन है, आधुनिक पर्वत है, नया माउंटेन है वो, और बलित पर्वत है, ठीक ना, फोल्ड माउंटेन। भारत, अच्छा फोल्ड माउंटेन से एक सिद्धांत भी याद रखो, कोबर का सिद्धांत है। कोबर ने हालांकि पर्वत का वो सिद्धांत दिया था, पर्वत में बलित पर्वत का सिद्धांत कोबर के द्वारा दिया गया था। भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? Godwin Austen. भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? Godwin Austen. भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी क्या होगा? कंचनजंगा। देखो ऑप्शन में दोनों में से आपको एक ही रहता है, इसलिए कंफ्यूजन नहीं होगा कि पर्वत शिखर क्या होगा, पर्वत चोटी क्या होगा, ऑप्शन में एक ही रहेगा। फिर भी याद कर लो, पर्वत शिखर होगा गॉडविन ऑस्टिन पे टिक करना, कंचनजंगा होगा तो पर्वत चोटी होगा। भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? हिमालय। हिमालय। हिमालय श्रेणी क्षेत्र से निकलने वाली संकीर्ण तथा अनुदैर्ध्य घाटी को किस नाम से जाना जाता है? इसे हम कहते हैं दून। दून। किसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है? नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है, सागर माथा। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है? नेपाल में। नेपाल में।
हिमालय का प्रादेशिक विभाजन यहाँ दिया गया। अच्छा एक चीज़ और, हिमालय का जो सबसे ऊंचा चोटी है माउंट एवरेस्ट, वो भी रियल में नेपाल में ही है। तो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी कौन से देश में, अगर ऐसा प्रश्न आ जाए तो नेपाल पे टिक कर लेना। आगे यहाँ दिया गया है हिमालय के प्रादेशिक विभाजन, तो क्या सब दिया गया है, हालांकि एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा लेकिन ये पूछा जाएगा। ये जो है इस पंजाब हिमालय कहाँ से कहाँ तक है, तो सिंधु और सतलज नदी के मध्य, कुमायूं हिमालय सतलज और काली नदी के बीच, नेपाल हिमालय सबसे बड़ा रेंज आता है काली और विस्ता नदी के बीच, असम हिमालय है तीस्ता और दिहांग नदी के बीच। यहाँ भारत का जो ऊंचा चोटी है उसका नाम दिया गया है, पर्वत शिखर सबका नाम। ये पर्वत शिखर सबसे ऊंचा कौन सा है, गाडविन ऑस्टिन 8611। उसके बाद दूसरे स्थान पे आता है आपका कंचनजंगा 8598। सबसे ऊंचा गाडविन ऑस्टिन, दूसरे स्थान पे कंचनजंगा, फिर नंगा पर्वत, ग्रेसर बूम, उसके नीचे आपको याद नहीं रखना है, बस गाडविन ऑस्टिन कंचनजंगा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नंदा देवी कहीं कहीं इंपॉर्टेंट रहता है तो उसका 7817 है, हालांकि हाइट आपसे पूछा नहीं जाएगा। शिवालिका श्रेणी का निर्माण किससे हुआ है? सेनोजोइक से, सेनोजोइक। सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? अरावली। इसे भ्रंश पर्वत भी कहा जाता है। प्रश्न ऐसे आ जाएगा कि इनमें से कौन सा भ्रंश पर्वत का उदाहरण है, ऑप्शन दे अरावली, हिमालय, एंडीज, अल्पास, कुछ ऐसा दे दे। तो अरावली क्या होगा, मीन्स भ्रंश पर्वत या सबसे प्राचीन पर्वत का उदाहरण है। अरावली श्रेणियां भारत के किस राज्य में स्थित है? राजस्थान। राजस्थान। भारत में सबसे प्राचीन बलित पर्वतमाला कौन सा है? अरावली। अरावली भी कैसा एग्जाम्पल है? बलित पर्वत का। जैसे हिमालय भी क्या है? बलित पर्वत का। अरावली पर्वत की सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? गुरु शिखर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नहीं भूलना। गुरु शिखर किसे कहा जाता है? अरावली के सर्वोच्च शिखर को, उसका नाम ही है गुरु शिखर। प्रश्न ऐसे आएगा कि गुरु शिखर कौन से पहाड़ी पर है, तो अरावली पर्वत पर। या अरावली की सबसे सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो गुरु शिखर। कौन सी हिमालय की पर्वत चोटी असम राज्य में है? तो चामचार बारवे, चामचा बारवे। नंदा देवी चोटी किसका भाग है? कुमायूं हिमालय का। नंदा देवी चोटी किसका भाग है? कुमायूं हिमालय का। उत्तराखंड हिमालय में सर्वोच्च पर्वत शिखर है नंदा देवी। उत्तराखंड का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा होगा? नंदा देवी। और हाइट कितना था? 7610 के आसपास था। तो लग ये काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम क्या है? कृष्णागिरी। कृष्णागिरी। लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदान को जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? मर्ग। मर्ग। लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदान को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है?
बुगलया या पयार, बुगलया या पयार। सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? कुमायूं हिमालय। कुमायूं हिमालय सतलज और काली नदी के बीच है। काली और तीस्ता के बीच नेपाल हिमालय, जो सबसे अच्छा मीन्स 800 रेंज में था, पीछे पढ़े हैं अभी। नर्मदा और ताप्ती नदी के बीच सतपुड़ा पहाड़ी है, सतपुड़ा और पहाड़ी मीन्स मध्य प्रदेश के आसपास। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी है सोडिल पीक। अंडमान निकोबार का सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सोडिल पीक। एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त किया गया? उन्नीस सौ तिरपन में। उन्नीस सौ तिरपन में इन लोगों ने पहाड़ पे चढ़ा था। नाम याद कर लो, एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे। कुल्लू घाटी किस पर्वत श्रेणी के बीच स्थित है? मध्य हिमालय तथा शिवालिका के बीच। मध्य हिमालय और शिवालिका के बीच कुल्लू घाटी है। हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में है? सिक्किम में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंचनजंगा मीन्स ये समझो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कहाँ पे है? कंचनजंगा। दुनिया की सबसे ऊंची चोटी नेपाल। भारत में सबसे ऊंची या कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? अजंता। अजंता। पश्चिमी घाट क्या है? एक भ्रंश कगार है। पश्चिमी घाट मीन्स वेस्टर्न घाट, जिसे मालाबार कोस्ट बोलते हो, एक भ्रंश कगार है। किस पर्वतमाला को सिंहाद्री के नाम से जाना जाता है? पश्चिमी घाट को, वेस्टर्न घाट को ही सिंहाद्री कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। वेस्टर्न घाट में जो पर्वतमाला है उसे ही सिंहाद्री कहा जाता है। सिंहाद्री पश्चिमी घाट पर्वत का सबसे ऊंची शिखर है, उसका नाम है कुद्रेमुखी। कुद्रेमुखी अठारह सौ बिरानवे मीटर ऊंचा है। पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलित स्थल को कहा जाता है नीलगिरी की पहाड़ी। नीलगिरी पहाड़ी कहाँ पे होगा? पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों के सम्मिलित स्थल को। पूर्वी घाट पर्वत शिखर का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? विशाखापत्तनम। विशाखापत्तनम से इंपॉर्टेंट ये भी याद रखो, ये तो हो गया सर्वोच्च शिखर। अगर पूछ ले भारत का सबसे गहरा जो बंदरगाह होता है वो कौन सा है, तो वो भी आपका विशाखापत्तनम ही आंध्र प्रदेश में है। और दूसरा आता है आपका महेंद्रगिरी पर्वत चोटी की बात कर रहा हूँ अभी। विशाखापत्तनम बंदरगाह है सबसे गहरा है, वही तो इंपॉर्टेंट है, उसको याद रखो। और पूर्वी घाट पर सबसे ऊंची कौन सा है? विशाखापत्तनम और फिर महेंद्रगिरी। भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियाँ कौन सी है? कार्डेमम। कार्डेमम सबसे दक्षिणी भाग पर स्थित पहाड़ी कौन सा है? कार्डेमम। सेवरई पहाड़ी कहाँ स्थित है? तमिलनाडु। तमिलनाडु। कार्डेमम पहाड़ी कहाँ स्थित है? तमिलनाडु और केरल में। तमिलनाडु और केरल। गिरनार की पहाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गुजरात में है गिरनार की पहाड़ी, गुजरात। गारो ख्यासी से जब भी आए तो आप मेघालय पे टिक करना, चाहे वो पहाड़ी आए, नदी आए, जनजाति आए, कुछ भी आए, ग्यारो खासी जयंतिया, तो मेघालय पे टिक करना।
प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी कौन सा है? अन्नाईमुडी, अन्नाईमुडी। दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? अन्नाईमुडी। छोटा नागपुर पठार का सबसे छोट सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सा है? पारसनाथ, पारसनाथ। पाट भूमि पाया जाता है छोटा नागपुर में। कोडाइकनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? पलानी, पालनी, सॉरी पालनी। हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? Eight eight four eight metre, eight eight four eight metre. आर्यों ने भारत के किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? खैबर दर्रे से, खैबर दर्रे से। खैबर का दर्रा कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में। खैबर दर्रे कौन से दो देश से जुड़े हैं? पाकिस्तान और अफगानिस्तान। जवाहर सुरंग नाम की प्राकृतिक पर्वतीय दर्रा को दिया जाता है कौन से नाम से? बनिहाल दर्रा, बनिहाल दर्रा को। पिपली दर्रा, पिपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? अरावली, अरावली में है पिपली घाट दर्रा। कौन सा पर्वतीय दर्रा लेह को श्रीनगर से जोड़ता है? जोजिला दर्रा, जोजिला दर्रा लेह को श्रीनगर से जोड़ता है। पालघाट दर्रा कौन से दो राज्य को जोड़ता है? केरल और तमिलनाडु को। तुंजू दर्रा भारत के किस देश को जोड़ता है? म्यांमार को। तुंजू दर्रा भारत और म्यांमार को जोड़ता है। नाथुला दर्रा है सिक्किम में, नाथुला दर्रा सिक्किम। जोजिला जम्मू कश्मीर। सिपकिला दर्रा ये हिमाचल प्रदेश, सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश। यहाँ पे आपको याद करना होगा, लिस्ट दिया गया है, पूरा याद कर लो, इंपॉर्टेंट है। नाथुला दर्रा सिक्किम, बोम्बिला अरुणाचल प्रदेश, बोम्बिला अरुणाचल प्रदेश। अच्छा ऐसे डायरेक्ट याद कर लो। नाथुला और जोलेप्पा ये कहाँ पे है? सिक्किम। बोम्बिला और यांगाप ये अरुणाचल प्रदेश। रोहतांग, सिक्की ये सब है हिमाचल प्रदेश। बारालापा हिमाचल प्रदेश। लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड। माना उत्तराखंड। नीति दर्रा उत्तराखंड। तुजू दर्रा मणिपुर। पालघाट केरल। भोरघाट महाराष्ट्र। थालघाट महाराष्ट्र। काराकोरम जम्मू कश्मीर। पीर पंचाल मतलब और जो भी रेस्ट आपका है ना वो जम्मू कश्मीर में। फिर से रिपीट करते हैं इसको। काराकोरम, जोजिला, बनिहाल, नाथुला, बुर्जिल और पीर पंचाल। पीर पंचाल, काराकोरम, जोजिला ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जम्मू कश्मीर में है। आगे और कुछ प्रश्न है, देख लेते हैं इसको। बोम्बिला दर्रा भारत के किस राज्य में है? अरुणाचल प्रदेश। बोम्बिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश। जेलेपला दर्रा सिक्किम। जम्मू से कश्मीर के मार्ग में किस दर्रे से होकर गुजरता है? बनिहाल, बनिहाल। किस पर्वतीय दर्रे से होकर भारतीय तीर्थयात्री मानसरोवर झील तथा कैलाश पर्वतीय घाटी के दर्शन हेतु जानते हैं? माना दर्रा, माना दर्रा। भारत का कौन सा दर्रा सतलज घाटी में पड़ता है? सिपकिला, सिपकिला दर्रा। टोंगुप दर्रा भारत के किस देश को जोड़ने वाली पर्वतीय मार्ग है? म्यांमार। भारत को म्यांमार से जोड़ता है टोंगुप दर्रा।
आगे आपका नदी बांध और नदी किनारे व्यवस्थित शहर है भारत का, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर सेशन से कुछ सीखने का मौका मिल रहा हो, अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अगर पसंद नहीं आ रहा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कारण जरूर बताइएगा ताकि वीडियो को इम्प्रूव कर सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।